हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका daily the Hindu news analysis में। आज है 21 अगस्त 2022 और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Harsh Vardhan Tripathi. शुरू करते हैं आज के the Hindu news analysis को। आज छह बड़ी खबरें हैं जो हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा अच्छे से पढ़ना चाहिए और बाकी कुछ अदर साइंस एंड टेक वाले सेक्शंस हैं जो हम न्यूज़पेपर को डिस्प्ले करके आपके सामने डिस्कस करेंगे। और एक और अच्छा है, रोहिंग्या के फॉरेन पॉलिसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा है जो GS2 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। हालांकि वो सारे क्वेश्चंस, वो सारे एरियाज मेंस पर्सपेक्टिव के होते हैं। The Hindu news analysis में जब हम न्यूज़ को कवर करते हैं तो मेरा पर्सपेक्टिव होता है कि Prelims एग्जामिनेशन को ज़्यादा से ज़्यादा एम्बिट में लिया जाए। इसमें सबसे पहली खबर जो है, health star rating is least effective for food quality. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि देखिए फूड स्टैंडर्ड्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, करेक्ट। फूड स्टैंडर्ड्स को असेस करना ज़रूरी है और फूड स्टैंडर्ड्स को असेस करने के लिए यहाँ पे जो बॉडी है इंडिया में वो FSSAI है, एक तरह की स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो क्या इसका फंक्शन होता है वो हम समझेंगे। सेकेंड, Sri Lanka ने कहा है कि इंडिया उसकी पोजीशन को समझता है और इंडिया ने कहा है कि हमारी पोजीशन अनचेंज्ड है। जो शिप आया है युआन वांग 5, चाइनीज शिप जो है वो हम्बनटोटा पोर्ट Sri Lanka में रुका हुआ है अभी। It's a spy vessel and India says that we are still observing, keeping a close watch on it. So what is the security implication of that particular ship, वो हमें समझना रहेगा। तीसरा टॉपिक है इंडिया Sri Lanka का जो कॉन्फ्लिक्ट है Katchatheevu Island पे। अगेन ये वाला टॉपिक और ये वाला टॉपिक इंटर रिलेटेड है। Katchatheevu Island basically Palk Strait के पास एक आइलैंड ग्रुप है जो कि Sri Lanka मानता है कि वो उसके पास है और इंडिया कहता है कि वो हिस्टोरिकली ओनरशिप Katchatheevu Island की इंडिया के पास है। ये सारा का सारा जो इशू है ना वो देखो फिशिंग राइट से अवेलेबल है। देखो इंडिया और Sri Lanka के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, तो क्या होता है कई बार भारत के मछुआरे Sri Lanka के पानी में चले जाते हैं और Sri Lanka के मछुआरे भारत के पानी में आ जाते हैं। दोनों की नेवीज एक दूसरे को अरेस्ट कर लेती हैं। ये पूरा का पूरा जो मैटर है इस आइलैंड का फिशिंग राइट से रिलेटेड है, तो हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। फोर्थ वाला जो है, एक रिपोर्ट आई है हिमाचल प्रदेश की और हिमाचल प्रदेश को कहा गया है कि सबसे ज़्यादा वर्स्ट अफेक्टेड स्टेट होगा नेचुरल डिजास्टर से। अक्सर हमें खबर आती है कि वहाँ कोई बस पलट गई, लैंडस्लाइड हो गई, पत्थर टकरा गया। अभी रिसेंटली इंस्टाग्राम और फेसबुक पे बड़ी वायरल वीडियो चल रही थी कि एक चीता को पूंछ पकड़ के you know torture किया जा रहा था। वहीं एक महिला ने उसको राखी बांधी, बाद में जो चीता की डेथ हो गई, बेबी चीता था वो। तो ये सारी चीज़ें बताती हैं कि इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया है हिमाचल प्रदेश और उसको किस तरीके से बचाने की कोशिश की जा सकती है, क्या-क्या उस रिपोर्ट में कहा गया है, वो एसेंशियल बातें हम डिस्कस करेंगे। पांचवा टॉपिक दोस्तों, Ukraine war increased interest in Russian weapons, ऐसा रशिया का कहना है।
और इसमें यूक्रेन वॉर और रशियन वेपन्स तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। हाँ, S four hundred system important हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हम जो डिस्कस करेंगे वो कार्टसा करेंगे। कार्टसा कि क्या है कार्टसा और क्यों लगता है कार्टसा का सैंक्शंस आखिरकार आ, ऐसे लोगों पे, ऐसी कंट्रीज पे बेसिकली जो कि रशियन वेपन्स में डील करते हैं, वो हमें समझना ज़रूरी है। छठा देखो, देखो पाकिस्तान ने भी कह दिया है कि हमें परमानेंट पीस चाहिए है भारत से, और ये भी कहा है कि परमानेंट पीस यानी कि परपेचुअल साइलेंस और परपेचुअल सेसेशन ऑफ वायलेंस जो है वो मिलिट्री या वॉर के जरिए नहीं हो सकता है। War is not an option. The only option that we have as of now is to engage diplomatically. What Pakistan also has been demanding from India is the implementation of the resolution passed by United Nations Security Council on Kashmir in 1948. So what is the historical aspect and what has to be agreed? This all comes to our mind. So without wasting much of the time, let us quickly discuss these six major areas and then we'll come immediately to your newspaper and I'll be telling you what articles you need to read and what articles you can try to skip. Moving further ahead, you see this health star rating is least effective for food quality. Now the news says that warning label जो है वो harmful nutrients को आइडेंटिफाई कराने में सबसे ज़्यादा मददगार होता है। भाई फूड यानी कि जो पैकेट है, चिप्स का पैकेट है, कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है, कोई भी हम फूड प्रोडक्ट खरीदें, चॉकलेट है, ब्रेड है, उसके ऊपर लिखा रहे कि भाई देखो कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें हार्मफुल। तो फूड में जो इंग्रेडिएंट्स हार्मफुल कहे जाते हैं वो बेसिकली तीन हैं, एक सोडियम कंटेंट, दूसरा शुगर कंटेंट और सैचुरेटेड फैट का कंटेंट। तो ये तीनों कंटेंट की वार्निंग अगर दे दी जाए तो जैसे कि किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर लिखा रहे कि इतने परसेंट शुगर है। अब आप देखो, आप अगर कोई कोक, कोका कोला का शुगर फ्री वाला लेते हो तो उसमें लिखा रहता है कि इट्स अ शुगर फ्री। तो बहुत ज़्यादा जो हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं या जिनको डायबिटीज़ है वो ऐसा कोल्ड ड्रिंक नहीं पियेंगे ना जहाँ पे शुगर होगा। तो इस बॉडी का मतलब इस बॉडी का बेसिकली कहना यह है कि वो फूड प्रोडक्ट्स के ऊपर क्या करेगा, स्टार्स बनाएगा ऐसे। अब जिसके पास सब, जिस फूड प्रोडक्ट के ऊपर सबसे ज़्यादा स्टार है मतलब वो सबसे ज़्यादा हेल्दी है, और जिसके पास कम स्टार है मतलब वो अनहेल्दी है। अब ऐसे में हेल्दी चीज़ें और अनहेल्दी चीज़ें कितने percentage of composition of sugar में, सैचुरेटेड फैट में या सोडियम में आप डिटरमाइन करते हो, इसके बारे में कोई भी चीज़ें अभी क्लियर नहीं है। ये एक अभी पॉलिसी इन्होंने निकाली है, मतलब एक इनका बेसिकली रेगुलेशन बनाने का पर्पज़ है। अभी सोच रहे हैं कि रेगुलेशन बनाएंगे और उसी पे पहले ही क्रिटिसिज्म आ गया है। ठीक है, एफ एस एस ए आई की जो रिपोर्ट है उसमें कहा गया है कि ये एक ड्राफ्ट रेगुलेशन इशू करेगा फ्रंट ऑफ पैकेज लेबलिंग के लिए और उसने इंडिकेट किया है कि वो Health star rating को फेवर करता है और उसमें पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स जो हैं इरिटेटेड हैं इस समय और पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स ने न्यूट्रिएंट्स नाम के एक मैगजीन में अपना रिसर्च पब्लिश किया है। इस रिसर्च में 2869 यानी 2869 लोग जो हैं एसेस किए गए छह राज्यों में से और उनको अलग-अलग तरीके के फूड पैकेट्स दिखाए गए। उस फूड पैकेट में, उन फूड पैकेट्स में से क्या था कि कुछ, कुछ जगहों पे सिंबल्स बने हुए थे न्यूट्रिएंट्स के कि भाई देखो सोडियम वार्निंग है, सॉल्ट वार्निंग है, शुगर वार्निंग है, सैचुरेटेड फैट वार्निंग है। दूसरे फूड पैकेट्स में Health star rating थी जो कि, जो जनरल गाइडलाइंस जो आई हैं उसके तहत, और कुछ तरह के फूड पैकेट्स में रेड ग्रीन येलो वाला सिंबल यूज़ किया गया था। और ये एक्सपेरिमेंट करने के बाद ये पाया गया कि जो 60% लोग हैं, 60% के आसपास के जो लोग हैं वो हार्मफुल इंग्रेडिएंट समझ पाए कि फूड पैकेट्स में है किस माध्यम से, जब उनको दिखाया गया कि ये न्यूट्रिएंट कंसर्न पैकेट के ऊपर लिखा हुआ है कि इसमें सोडियम ज़्यादा है, इसमें शुगर ज़्यादा है, वो सैचुरेटेड फैट ज़्यादा है, तो 60% लोगों को वो चीज़ फ़ायदेमंद लगी जब आसानी से वो समझ गए कि ये प्रोडक्ट उनके लिए ज़रूरी है या ये उनके लिए हार्मफुल है। वेरएज 53% ने बोला कि जो Health star rating है वो you know suggestive है या वो कंप्लीट है बताने के लिए कि whether the food is good और not, correct. और बाकी जो लास्ट में इनको पता चला, अल्टीमेटली ये पता चला कि यार देखो फूड का जो लेवल है, ये अच्छा फूड है कि बुरा फूड है, ये हमें Health star rating के माध्यम से नहीं पता चल पाएगा। तो ये अपने आप में एक रिसर्च है। बट अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, वो ये पूछ सकता है कि F O P L is related to what. So F O P L का फुल फॉर्म है फ्रंट ऑफ पैकेजिंग लेबलिंग, यानी पैकेट के फ्रंट पे जो लेबल रहेगा उसके रिलेटेड गाइडलाइंस इशू करी हैं एफ एस एस ए आई ने, ठीक है। Food standards authority of India है ये, basically food safety standards authority of India, F S S A I, alright. और उन्होंने इंडिकेट किया कि वो Health star rating को यूज करेंगे। अब एफ एस एस ए आई के ऊपर बात करें तो एक तरह की स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है किसी एक्ट के अंडर बनाई गई है। वो एक्ट कौन सी है? फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स एक्ट है 2006 की। पर यह बॉडी को 2008 में बनाया गया, इनका गठन 2008 में किया गया और ये ministry of health and family welfare के अंदर काम करते हैं, ये याद रखिएगा। लोग यूजली सोचते हैं minister of food and public distribution and consumer affairs के अंडर होगी एफ एस एस ए आई, ये मेजर कंफ्यूजन है, आप याद रखिए, because it is related to warning systems, warning signs related to the quality of the food, the nutrient portions in the food, and that is why it is under ministry of health. F S S A I का एक सबसे बड़ा योगदान जो था वो यही था कि 2011-12 से उसने मैंडेट कर दिया था कि हर फूड पे, हर फूड पैकेट पे आप ग्राम्स के माध्यम में न्यूट्रिएंट बताओगे और बताओगे कितने ग्राम है, यानी शुगर कितने ग्राम है उसमें, कार्बोहाइड्रेट्स कितने ग्राम है, अमीनो एसिड्स कितने ग्राम है, इस तरह का क्या होगा, पूरा इंडेक्सिंग होगा। ये सबसे बड़ा अचीवमेंट था। इसी से रिलेटेड आपको सेशन को ही स्टार्ट करते समय मैं आपसे क्वेश्चन फॉर द डे पूछना चाहता हूं कि आप कॉमन सेंस का इस्तेमाल करिएगा और बताइएगा कि इनमें से कौन सा फंक्शन है जो कि FSSAI नहीं कंडक्ट करेगा, और कमेंट सेक्शन में मुझे अपना आंसर बताइएगा ए बी सी डी में से। तो क्वेश्चन है, which among the following functions is not conducted by FSSAI? A, assigning the standard of meat products. B, providing licenses to food products and businesses. C, establishing laboratories to increase the nutrient quality of food products. D, assisting the government in formulating food policy of India. Now to answer this particular question, no special kind of knowledge is required. I am telling you, just try to use your common sense, read the words and try to assess if Food Safety Standards Authority of India is a regulating body, what it must be doing to regulate the quality of food. Having said that, let's move to the next topic. Now students, those who are, uh, expecting कि नोट्स क्या बनाए, तो भाई देखो FSSAI के ऊपर नोट्स बना लो, FOPL के ऊपर नोट्स बना लो, ये देख लो जाके कि कौन-कौन से, uh, कंपोनेंट्स हैं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने या FSSAI ने समय-समय पे बोले हैं कि फूड में नहीं होना चाहिए, करेक्ट। तो इसके बारे में आप नोट्स बना सकते हो। हालांकि क्योंकि अभी ये ड्राफ्ट रेगुलेशन है, this is not yet a law, so we need to wait and watch what is to be, what will be done in near future, right? Moving further ahead, uh, Sri Lanka has said, state, stated that it understands, uh, the position of India, but it also expects India to understand its position. Sri Lanka has stated that we have good relations with India, good diplomatic relations with India, but we cannot avoid China also, because China has invested a lot in our country, and because of its investment, our tourism sector is promoted, right? And so that is why the Sri Lankan tourism minister Harin Fernando has stated that it hopes that it will not create a major diplomatic gap, the decision for because of allowing Yuan Wang 5 to enter into the country. Correct? Now, if you if you notice the Yuan Wang 5, so it's a it's a it's a naval vessel. It's a naval vessel. It's a research vessel, as what this says. Now, we have already discussed this is this in one of our news analysis, that this is, let's say, India, and if this is Sri Lanka, right? Uh, what we know as of now is that the ship Yuan Wang 5 is situated here, and this port is basically Hambantota port, right? This is Hambantota port.
Now in this Hambantota port, this ship is there. The ships, if this is the ship, right, what it, the capability of this ship is to detect any missile present above 750 kilometers. So this is the aerial height. The radius is around 1000 kilometers. 1000 kilometers this side, 1000 kilometers this side. So basically it's like a cylinder that you can draw around the ship. इतने रेंज में कोई भी मिसाइल, कैसी मिसाइल, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल अगर है तो ये शिप डिटेक्ट कर लेता है, अर्ली वार्निंग दे देता है। अब अगर इस शिप को आप इस जगह पे रखोगे where this ship is in Hambantota port, तो you will find one interesting thing. China is such a strategist country, you see, to stop Indian Navy presence and outreach in the Indian Ocean region, उसने वो शिप यहाँ टिका दिया है और वो शिप अभी कुछ नहीं तो आराम से अभी 10-15 दिन रुकने वाला है वहाँ पे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आज आया तो चला जाएगा कल, अभी रुकेगा। अब उस शिप के रडार को जो एक्सटेंट है वो कुछ ऐसा हो जाता है, which means your Andaman and Nicobar to Lakshadweep to most of the states in South India, that is Kerala, that is your Andhra Pradesh, Tamil Nadu, are in basically range. अब इसमें क्या है, आपका एक, एक इस साइड पे कोची है जो कि हमारा वेस्टर्न सदर्न नेवल कमांड है, and then on this side we have Visakhapatnam, Vizag. Vizag is our eastern naval command, and then we also have Mumbai which is our western naval command. So हमारे ऑलमोस्ट 3 नेवल कमांड्स चाइना के रडार के अंदर हैं, तो हमारी कैपेबिलिटीज़ क्या होती हैं, रिस्ट्रिक्ट होती हैं। कहाँ पे? इंडियन ओशन में। और ये ऐसे टाइम पे कर रहा है जब अमेरिका ताइवान को फेवर कर रहा है, अमेरिका ताइवान से मिलने जा रहा है, चाइना ताइवान का इशू जो है वो रिजॉल्व नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में Sri Lanka को क्या इस्तेमाल कर रहा है चाइना? क्या Sri Lanka एक अगला एसेट है चाइना के लिए इंडियन ओशन में? क्या श्रीलंकन गवर्नमेंट हमेशा चाइना को फेवर करेगी और सिक्योरिटी अगर थ्रेट इंडिया डायरेक्टली कह रहा है कि हमें है, तो क्या उस पर चाइना कुछ भी नहीं सुनेगा, कुछ भी नहीं समझेगा? ये समय बताएगा। लेकिन इंडिया जो है, इंडिया ने साफ-साफ कहा है कि देखिए नेशनल सिक्योरिटी जो है मेरी पहली प्राथमिकता है। तो हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स और पार्लियामेंट्री अफेयर्स के state minister, union minister for state हैं, वी मुरलीधरन, उन्होंने साफ-साफ कहा है कि हम क्लोजली वॉच कर रहे हैं जैसे जैसे सिचुएशन अराइज हो रही है, और ये Chinese satellite tracking vessel Hambantota port में क्या-क्या कर रहा है वो हम उन सब चीज़ों पे नज़र रखे हुए हैं। और किस तरीके से Sri Lanka ने अलाउ किया है, बिकॉज इंडिया ने साफ बोला था Sri Lanka को कि उस शिप को अलाउ मत करना। उन्होंने बोला जो भी ज़रूरत होगी, अगर हमारे सिक्योरिटी इंटरेस्ट पे बात आ रही है तो जो भी मेजर्स लेने होंगे हम लेंगे, भले ही वो मेजर्स कितने भी स्ट्रिक्ट क्यों ना हो। इसी में उन्होंने बोला है कि चाइ-, अ, Sri Lanka से हमने Katchatheevu Island जो रिकवर कर लिया है और उसमें अभी बेसिकली जुडिशल प्रोसेस है जो बाकी है इंटरनेशनल लेवल का, तो अभी कुछ कमेंट नहीं किया जा सकता है। और वहाँ पे अब हम Katchatheevu Island की तरफ बढ़ते हैं।
Sri Lanka के आपको बता चुका हूँ tourism minister Hernando Harin Fernando has said that he hoped India would not cause a major diplomatic row. Now, if you notice the situation with India and Sri Lanka, it's, it's, it's not just about this ship. It's not only about Chinese investment. Firstly, you see that China, Sri Lanka को इंडिया ने अराउंड अराउंड 3.4 बिलियन डॉलर्स दे दिए हैं अभी तक, इस तरीके से ग्रांट्स के रूप में, यानी कि एक तरीके से उधार दे चुका है भारत। सेकंड, श्रीलंका का क्लोज प्रॉक्सिमिटी चाइना के साथ हो रहा है तो वो हमारे लिए सिक्योरिटी थ्रेट है। तीसरा, श्रीलंका और इंडिया की बाउंड्री जो है, मैरीटाइम बाउंड्री, वो डिसाइड अभी नहीं हुई है एक तरीके से, और फिशिंग राइट्स का इशू बहुत ज़्यादा चलता है। किसका? फिशिंग राइट्स का इशू बहुत ज़्यादा चलता है वहाँ पे। चौथा, 1985 के दौरान हमने हमारा एक प्रधानमंत्री खोया है श्रीलंका में एलटीटीई के लिए। तो श्रीलंका के नॉर्दर्न प्रोविंस में तमिल राइट्स को अगर हम बात करें, तमिलियंस के वहाँ, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे तमिल स्पीकिंग लोग जो हैं वो माइनॉरिटी पॉपुलेशन है, तो वहाँ पे तमिल और सिन्हालीज के बीच में बड़ी लड़ाई झगड़ा चलता रहता है। सिन्हाली वहाँ की मेजर लैंग्वेज है। तो नॉर्थ प्रोविंस ऑफ में जो रहने वाले लोग हैं उनको किसी तरह का अधिकार नहीं मिला है, पॉलिटिकल, सिविल, सोशल, इकोनॉमिक, किसी भी तरह का। तो वो इंडिया कह रहा है श्रीलंका को कि अपने संविधान में संशोधन करो, अमेंडमेंट करो और इन लोगों को भी अधिकार दिलाओ, क्योंकि तमिलियंस जो हैं श्रीलंका में रहते हैं उनका बड़ा अच्छा गहरा रिश्ता है तमिलनाडु के फैमिलीज से। पांचवा इशू, डीप सी क्रॉलर्स। ये एक, एक स्पेशल तरीके के छोटे-छोटे, ये कह सकते हो कि शिपिंग, फिशिंग वेसल्स हैं, फिशिंग शिप्स हैं, जो कि काफ़ी गहराई तक मछलियाँ पकड़ लेते हैं। अब श्रीलंका क्या करता है, श्रीलंका की नेवी इनको पकड़ लेती है, इंडिया के मछुआरों को पकड़ लेती है और उनकी बोट्स को सीज कर लेती है, पर इंडिया के मछुआरों को तो छोड़ देती है, पर इंडिया की ये डीप सी क्रॉलर्स को नहीं छोड़ती है। इससे तमिलनाडु के जो फिशर्स हैं उनकी इकोनॉमी और उनकी अर्निंग, उनकी लाइवलीहुड पे अफेक्ट हो रहा है। अगेन लाइवलीहुड पे अफेक्ट हो रहा है because of some other countries efforts that has to be sorted out. It's You see, the area and the ambit of diplomatic relations with Sri Lanka, it's not just about security. Also, I'll tell you one also interesting thing. Last year क्या था, ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल नाम का एक पो एक टर्मिनल है। टर्मिनल क्या होता है, जैसे रेलवे स्टेशन में प्लेटफॉर्म होता है, वैसे ही पोर्ट्स में क्या होते हैं, टर्मिनल होते हैं। तो कोलंबो पोर्ट पे, कोलंबो पोर्ट के पास ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल नाम का एक, आप समझ सकते हो, प्लेटफॉर्म है शिप्स के लिए, जो इंडिया और जापान दोनों मिलके बना रहे थे। पर चाइनीज प्रेशर आने के बाद श्रीलंकन गवर्नमेंट ने इंडिया और जापान दोनों को मना कर दिया कि आप ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल नहीं बना सकते और वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल हमें अलॉट किया गया। तो अगेन इंडिया का ये कहना था कि जब ऑलरेडी इतने हैवी इन्वेस्टमेंट हम कर चुके हैं ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल में, तो इस मिड पॉइंट पे तुम हमको मना कैसे कर रहे हो। और सातवां है बेसिकली हम्बनटोटा पोर्ट। हम्बनटोटा पोर्ट जो है ये एक तरीके से यूज कर रहा है चाइना। कितने साल के लिए? निन्यानवे साल के लिए लीज पे है ये पोर्ट। 99 इयर्स के लिए Sri Lanka ने अपना एक पोर्ट चाइना को दे रखा है। क्यों? क्योंकि लोन चुका नहीं पाए थे। कब दिया? 2017 में दिया। और उसी पोर्ट में तो ये चाइना का ये नेवल वेसल, ये जो स्पाई वेसल है, रिसर्च वेसल है, आप जो भी बोलो, ये आया हुआ है। तो चाइना किसी तरीके से डेट ट्रैप पॉलिसी में ला चुका है Sri Lanka को। उसका अगला शिकार पाकिस्तान है। अब इंडिया क्या बेल आउट कर पाएगा? आप देखो अभी इमीडिएट में Sri Lanka को फोर बिलियन डॉलर्स के भी ऊपर देने हैं चाइना को वापस, और साढ़े तीन बिलियन डॉलर्स तो हम ही दे चुके हैं। तो क्या हमारा सारा पैसा ये अल्टीमेटली Sri Lanka चाइना को दे देगा? अब क्या ये रोक सकते हो आप? आप नहीं रोक सकते इस चीज़ को, क्योंकि आपका काम है किसी दूसरी कंट्री को पैसा देना। अब उसका क्या वो कर रही है वो देखने वाली बात है। लेकिन इंडिया थोड़ा सा क्लेवर तो है। इंडिया ने कहीं जगह पे हर जगह कैश नहीं दिया। जैसे कि आपको भी घर में अगर बिगाड़ बिगाड़ने से बचाते हैं माँ बाप तो क्या कहते हैं, आइटम देते हैं, पैसा नहीं देते। तो इंडिया ने भी बोला कि देखो भाई, तुमने 500 मिलियन मांगे हम तुमसे, हम तुमको 500 मिलियन की दवाइयाँ भिजवा रहे हैं, खाना राशन भिजवा रहे हैं, पैसा नहीं भिजवा रहे। तो इंडिया भी थोड़ा सा रुक रुक के पैसा दिया है, और ऐसा नहीं है कि 3.4 बिलियन कैश में दिया हो, 3.4 बिलियन वर्थ द मनी दिया है। तो उसमें कुछ चीज आइटम्स हैं, थोड़ा कैश है, ताकि वो इंडिया को पता है कि ये पैसा Sri Lanka हमसे लेके तुरंत चाइना को वापस कर देगा, तो हमारा पैसा तो चला गया ना चाइना के पास। ऊपर से ऐसे दौर में जब चाइना के साथ ऑलरेडी हम इशू फेस कर रहे हैं मनी लॉन्ड्रिंग वॉन्ड्रिंग का, आपको पता है कि क्या किया उन लोगों ने, ये अभी वीवो और ओप्पो इन सब कंपनीज के ऊपर अभी इन्वेस्टिगेशन किया गया, वन प्लस और ये एम आई एम आई के ऊपर, तो पाया गया ना कि कितने हज़ार करोड़ का घोटाला है, ये एक तरीके से अनअकाउंटेड मनी है जो चला गया। और अभी आज के ही पेपर में खबर है कि एक व्यक्ति पकड़ाया है जो कि अराउंड अराउंड लोगों से फेक लोन बनवाता था, फेक लोन दिलवाता था, और वो सारा का सारा पैसा क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर रहा था, और वो इन्वेस्टर्स चाइना में मौजूद थे। तो ये देखिए Sri Lanka किस तरीके से एक ब्रिज बनता है इंडिया और चाइना के डिप्लोमेटिक रिलेशंस में, और किस तरीके से पॉइंट ऑफ कंटेस्टेशन बनता है वो देखने वाली बात है। तो इसके ऊपर आप बहुत कुछ लिख सकते हो, बट ये एक पार्ट होगा आपके आंसर का, आपके नोट्स का, कि क्या Sri Lanka एक मेजर रोल प्ले कर सकता है इंडिया के लिए, या इंडिया की क्या पोजीशन है इंडियन ओशन रीजन में, क्या इंडिया को Sri Lanka को लेके चलना चाहिए बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव में, और अगर लेके चलना चाहिए तो Sri Lanka के क्या अंडरस्टैंडिंग्स होनी चाहिए इंडिया के साथ और अदर नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ जो कि इंडियन ओशन में मौजूद हैं। ये सारी चीज़ें आपको आ, मदद करेंगी पूरे मुद्दे को समझने में। आगे बढ़ें, अब Katchatheevu Island के ऊपर बात करें तो ये देखो, ये आइलैंड आपको दिखाई दे रहा होगा इस जगह पे मौजूद है। अब ये क्योंकि देखो बहुत नज़दीक है दोनों तरफ से, इंडिया की तरफ से भी और Sri Lanka की तरफ से भी। ये जाफना ही वो एरिया है जहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि तमिल्स रहते हैं। कौन से तमिल्स? श्रीलंकन तमिल्स। तो इनके बीच में जो मैरीटाइम बाउंड्री खींची हुई है वो इस तरीके से खींची हुई है। अब मैरीटाइम बाउंड्री समुंदर में तो कोई ऐसा नहीं है कि नाव वो बना देगा, लाइनें खींच देगा या दीवार बना देगा, करेक्ट। तो मछुआरे क्या करते हैं, कभी-कभी तैर तुरा के इधर उधर चले जाते हैं। अब उसी में नेवी अरेस्ट कर लेती है इन लोगों को। तो ये आइलैंड किसके पास आएगा? अभी करंटली ये आइलैंड Sri Lanka के पास है, Sri Lanka के एडमिनिस्ट्रेशन में है। लेकिन 1974 में इंडिया और Sri Lanka का यहाँ पे देख सकते हो, जब इंदिरा गांधी थी, इंदिरा गांधी जब पीएम थी, तो यहाँ पे इनके बीच में एग्रीमेंट हुआ था। और उसमें Katchatheevu Island के ऊपर कोई बात नहीं की गई थी स्पेसिफिकली, क्योंकि Katchatheevu Island by default India का है। Because आप देख रहे हो ये रमनंतपुरम, ये रमनंतपुरम आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ के जो पुराने राजा थे वो ये Katchatheevu Island के ओनर थे। और अंग्रेज़ों के दौरान 1920 के दौरान Katchatheevu Island में Sri Lanka और बेसिकली इंडिया दोनों के मछुआरे फिशिंग करते थे। अभी करंटली क्या किया है, 1974 के एग्रीमेंट के बाद Sri Lanka ने यहाँ पे इंडिया के मछुआरों के फिशिंग राइट्स छीन लिए हैं। यानी कि इंडिया के मछुआरे नाव लेके आ तो सकते हैं Katchatheevu Island पे, पर फिशिंग नहीं कर सकते। वो रेस्ट कर सकते हैं, वो अपनी बोट्स नेट्स को सुखा सकते हैं, इंतज़ार कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, बट वो मछली नहीं पकड़ सकते वहाँ की। अब इसकी वजह से क्या है, बड़ा दिक्कत होता है हमारे तमिल के जो मछुआरे हैं उनको, क्योंकि देखो कोस्ट लाइन के पास, इंडिया की कोस्ट लाइन में सारी मछलियां पकड़ी जा चुकी हैं। अब जब मछलियां पकड़ी जा चुकी हैं तो यार तुरंत छोटे बच्चे हैं मछलियों के, तुरंत तो बड़े हो नहीं जाएंगे, तो हमारे मछुआरे थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। अब Katchatheevu Island के लिए तमिलनाडु में, सॉरी Sri Lanka में 1991 में वहाँ की असेंबली ने बोला है कि वो हमें अपने जुरिस्डिक्शन के अंदर लेके आना है। 2008 में तमिलनाडु की सरकार जो है जयललिता के दौरान सुप्रीम कोर्ट चली गई कि Katchatheevu Island का सॉवरेनिटी इशू प्लीज सॉर्ट कराइए। अब क्योंकि ये इंटरनेशनल मुद्दा है तो सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं कर सकती है। तो इस समय जो ट्रेडिशनल फिशिंग राइट्स के ऊपर जो बात है वो काफ़ी ज़्यादा आपको सुनने में आएगा। तो इसीलिए आप इसकी पोजीशन को समझिएगा और इसमें बेसिकली फिशिंग राइट्स कौन से लॉ के अंडर प्रोटेक्टेड है, United Nations Convention on Law of Seas, UNCLOS के अंदर प्रोटेक्टेड है। यूएन क्लोज क्या कहता है? यूएन क्लोज कहता है कि देखो 12 नॉटिकल माइल्स तक, which is somewhere close to approximately 24 kilometres तक आपका टेरिटोरियल वाटर होता है। अब अगर यहाँ से कैलकुलेट करें इंडिया के एरिया से कैलकुलेट करें तो ये 12 नॉटिकल माइल्स से बियॉन्ड है, Sri Lanka से कैलकुलेट करें तो विद इन 12 नॉटिकल माइल्स है। तो क्या history will take over international law और whether the international law will prevail over the history, that is to be seen. But you see this is a conflict, major conflict between India and Sri Lanka over the primacy, over the ownership of Katchatheevu Island. All right, let's move ahead. This is the fourth news that we are going to discuss. Himachal prone to natural disasters. This is a study that has been recently released. It's a latest state of environment report that states that the hit state that this Himachal Pradesh state is vulnerable to 25 out of 33 identified types of hazards, which means almost all of them. Now, Department of DEST, Department of Environment Science and Technology ने ये रिपोर्ट निकाली है और इसमें बोला है कि देखिए वेस्टर्न पार्ट जो है हिमालयास का वो ज़्यादा वल्नरेबल है। किस चीज़ से वल्नरेबल है? लैंड सबसाइड कर जाता है, लैंड स्लाइड हो रहा है, फ्लैश फ्लड्स हो रहा है। आपको पता है वैष्णो देवी में अभी पिछले कुछ दिनों में भारी तेज़ी से वर्षा हुई और आपने सुना कि वहाँ पे फ्लैश फ्लड आ गए थे आ, वो केदारनाथ के पास। तो केदारनाथ में कितने लोग गायब हो गए, 40 लोग तो मिले ही नहीं, है ना। एनडीआरएफ तुरंत वहाँ पे रिस्पॉन्स देने के लिए पहुँची। और आपने सुना है कि अक्सर हिमाचल प्रदेश की बसें हैं, अभी हमारा सीआरपीएफ का एक पूरा का पूरा बस जो है वो रोड से गिर के खाई में चला गया क्योंकि पत्थर टकरा गया था उससे। तो ये सारी चीज़ें हिमाचल प्रदेश में पिछले 5 सालों में बढ़ते हुए नज़र आई हैं। और क्यों बढ़ते हुए नज़र आई हैं? क्योंकि कहते हैं कि वेस्टर्न हिमालयाज जो है वो इन्वायरमेंटली बहुत फ्रेजाइल है और इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या होता है ना, जब डैम्स वैम्स बनाने रहते हैं नदियों पे या रोड्स बनाने रहते हैं, तो उसके दौरान क्या होता है कि खुदाई होती है, है ना, बड़ी बड़ी मशीनों से ड्रिलिंग होती है, तो उसमें cut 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 करके आवाज़ आती है। और आप पहाड़ों में देखोगे तो आपको पहाड़ों में पता है कि इको इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है। इको इफेक्ट होता है तो काफ़ी डेसिबल्स की जो आवाज़ें हैं जब वो पहाड़ों से टकराती हैं तो पहाड़ के जो मिट्टी है उनमें वाइब्रेशंस होते हैं और उसकी वजह से मिट्टी क्या है, सरक जाती है। और अकम्पनीड बाय the fact कि वहाँ पे जंगल काटे जा रहे हैं क्योंकि घर बनाना है, जंगल काटे जा रहे हैं क्योंकि फार्मिंग करनी है, तो सॉइल इरोजन की वजह से, फॉरेस्ट क्लियरेंस की वजह से मिट्टी जो है वो लूज होती जा रही है, accompanied by the development activities that we are doing. Plus, plus पहाड़ तोड़ के जो छोटे मोटे पत्थर हैं वो बोल्डर्स आपने ऊपर हाइट पे इकट्ठा कर रखे हैं। अब मान लो एक पत्थर सरक जाए वहाँ से, अगर सिर्फ एक छोटा सा पत्थर सरक जाए, वो रोल करते हुए जब नीचे आएगा तो अपने साथ हजारों पत्थर लेके आएगा और पूरी घाटी पे नीचे क्या बने रहते हैं, गांव बसा रहता है, लोग रहते हैं, रोड्स जा रही होती हैं। तो इस तरीके से ये इको सेंसिटिव एरिया है। और यहाँ पे ये रिपोर्ट ने कहा है कि ये earthquake, landslips, avalanches, industrial hazards, construction type और डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, ऐसी सारी चीज़ों को ज़्यादा देखने को इंसिडेंट्स मिल सकते हैं हमें वहाँ पे। अब ये आपके लिए एक रिपोर्ट है, मतलब ये एक वार्निंग साइन है। क्या इस पे प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आएंगे? बिल्कुल भी नहीं आएंगे। Prelims पे आपसे हिमालयन ज्योग्राफी के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। देखो ये ज्योग्राफी का पार्ट हो सकता है, पर मैंने इसको जी एस थ्री में रखा है। मैंने इसको जी एस थ्री में इसलिए रखा है क्योंकि मेरे हिसाब से ये इन्वायरमेंट का मुद्दा है, और ये इन्वायरमेंट का मुद्दा है तो ये मेंस में ज़्यादा पूछा जाएगा कि आप बताइए भैया वेस्टर्न हिमालयाज़ में किस तरीके से डेवलपमेंट को इन्वायरमेंट के साथ बैलेंस किया जाए। तो जनरल इन्वायरमेंटल साइंस के क्या आंसर्स हो सकते हैं कि पहले आप इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट कराइए उस प्रॉपर एरिया का, या कुछ चीज़ों को आपको सेंसिटिव एरियाज़ डिक्लेयर कर देना होगा कि ये इको सेंसिटिव एरियाज़ हैं, यहाँ पे किसी भी तरह का डेवलपमेंट नहीं हो सकता। आपको हिमाचल प्रदेश की लोकल पॉपुलेशन को एंगेज करना पड़ेगा, कंसल्टेशन करने के बाद ही कुछ करिए। ठीक है, इंटीग्रेशन ज़रूरी है, स्टेट का रोड्स बनाना ज़रूरी है, पर रोड्स के अलावा अगर कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव है कम्युनिकेशन का तो वो कर सकते हैं। रोप केबल्स बना सकते हैं, ब्रिजेस बना सकते हैं instead of creating direct cemented roads. अब बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, but again that is to be answer writing की प्रैक्टिस में करना रहता है वो। बट हम टॉपिक समझ गए ना, टॉपिक समझ गए तो अब हम आगे बढ़ते हैं। Ukraine war increased interest in Russian weapons. ये बड़े चतुरे लोग हैं भैया। देखो दिमित्री शुगाएव ने इनडायरेक्टली क्या कह दिया है कि अमेरिका ने बेसिकली अमेरिका ने इंडिया के ऊपर काटसा सैंक्शंस को क्या किया, हटाने की बात करी है। काटसा सैंक्शंस भारत पे नहीं लगेंगे। ये पाँच बिलियन डॉलर्स की जो हमारी डील थी, फाइव बिलियन डॉलर्स की हमारी डील है, क्या करने के लिए, पाँच सिस्टम लेने हैं हमें। किस चीज़ के, सरफेस टू एयर मिसाइल है एस फोर हंड्रेड। ये क्या करती है, इसकी मारक क्षमता एक हज़ार किलोमीटर के भी ऊपर है, ठीक है। और एक टाइम पे आठ मिसाइल्स जो हैं एक साथ निकलती हैं यहाँ पे, और ऐसे फाइव सिस्टम्स हमें खरीदने हैं। तो वो पाँच बिलियन डॉलर की डील है, वो धीरे धीरे आएगा इंडिया एस फोर हंड्रेड। लेकिन एस फोर हंड्रेड में अभी रिसेंटली सुना होगा तुमने कि टर्की जो है, टर्की के ऊपर यूएसए ने सैंक्शन लगा दिया था क्योंकि उसने एस फोर हंड्रेड किससे लिया, रशिया से लिया। अब टर्की और रशिया क्या राइवल्स हैं? नहीं, लेकिन टर्की नाटो का पार्ट है। अब सोचो नाटो का जो सेकंड लार्जेस्ट आर्मी है या नेवी है टर्की, उसके ऊपर नाटो की फर्स्ट लार्जेस्ट आर्मी या नेवी यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखा है। क्यों? क्योंकि वो अपने नेबर के साथ मिलिट्री ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अमेरिका ये नहीं कहने की कोशिश करता है कि बेटा देखो तुम हमसे खरीदोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम रशिया से खरीदोगे तो हमें प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस केस में काटसा का जो फुल फॉर्म है वो भी अपने आप में देखने वाला है। काटसा का फुल फॉर्म है काउंटरिंग, क्या करता है, काउंटर करता है, काउंटरिंग अमेरिकन एडवर्सरीज, अमेरिका के दुश्मन राइवल्स, उनको काउंटर करेगा किस तरीके से? थ्रू सैंक्शंस। यानी कि अगर आप रशिया का कुछ डिफेंस सिस्टम खरीद रहे हो तो उसकी मारक क्षमताएं बेसिकली ऐसी ही हैं कि वो अमेरिका के सिस्टम को फेल कर सके, करेक्ट। अमेरिका के सिस्टम को फेल कर सके तो वहाँ पे हमारे लिए वो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं अपने आप में। तो ये एक बड़ी खबर है हमारे लिए। इसमें कार्टसा को अगर हम पढ़ें तो देखो, countering American adversaries through sanctions act है, ये यूनाइटेड स्टेट्स का अपना फेडरल लॉ है जिसने सैंक्शन लगाया है तीन देशों पे। अब ये नाम याद रखिएगा, ईरान, नॉर्थ कोरिया, रशिया, और अब आप जोड़ लीजिए उसमें टर्की। ये चार देश हैं जिसपे सैंक्शंस ऑलरेडी लगा चुका है। Bill was passed by the Senate on twenty seventh July two thousand सत्रह। दो हज़ार सत्रह में ये कानून बनाया जब उन्होंने पास किया इस चीज़ को। फिर फाइनली प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में ये आया था, ये भी याद रखने वाली बात है। सैंक्शंस लगाने वाली बॉडी कौन सी है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति किसी भी तरह का सैंक्शन लगा सकता है किसी व्यक्ति की तरफ या किसी कंट्री की तरफ for violations of internationally recognized human rights committed against individuals in Iran and may temporarily waive the imposition or continuation of sanctions under specified circumstances. So it is the president who will impose the sanction and who will remove the sanction if the emergency situation is there. But that is basically India को किसने हटाया? देखो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जो लोकसभा है वो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है, और जो राज्यसभा की तरह काम करता है वो यूएस सेनेट है। तो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने इंडिया को वेव ऑफ कर दिया है, ठीक है। और अब यूएस सेनेट क्या करेगा, उस चीज़ को पास करेगा। यूएस सेनेट जब उस चीज़ को पास कर देगा तो वो क्या बन जाएगा, अपने आप में कानून बन जाएगा और इंडिया के ऊपर सैंक्शन हटा दिया जाएगा। तो आप इसमें कार्टसा के ऊपर रिसर्च कर सकते हो, आप इसमें एस फोर हंड्रेड को सिस्टम को समझ सकते हो, सरफेस टू एयर मिसाइल्स क्या होती हैं वो समझ सकते हो, और यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के बारे में थोड़ी जानकारी आप ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ों के आप ऊपर नोट्स बना लीजिएगा, आपका जो current affairs का टॉपिक है वो प्रिपेयर हो जाएगा। आज जो छठा टॉपिक, आखिरी टॉपिक है हमारा, वो ये कहता है कि पाकिस्तान को परमानेंट पीस चाहिए। ये शहबाज शरीफ जो हैं वो अभी न्यूली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ पे, उन्होंने परमानेंट पीस डायलॉग की बात करी है और बोला है war is not an option for either nation to resolve the Kashmir issue, right? And that is what they have been stating. He has stated that the situations and the diplomatic ties between India and Pakistan worsened after the decision of August 5, 2019 when Article 370 जब इन्होंने एब्रोगेट कर दिया। आर्टिकल 370 एब्रोगेट करने से क्या हुआ, जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो है वो चला गया। स्पेशल स्टेटस चले गए तो स्पेशल प्रिविलेजेस चले गए। अब स्पेशल प्रिविलेजेस जाने से पाकिस्तान को क्या नुकसान है ये नहीं समझ में आता। या तो पाकिस्तान आर्टिकल 370 का मिसयूज कर पा रहा था और उससे उसको दिक्कत हुई, या पाकिस्तान वाकई में कश्मीरियत के बारे में है, कश्मीर के लोगों के अधिकार के बारे में है। ये देखने वाली बात है कि किस तरीके से ये ह्यूमन राइट्स को आगे कर करके अपना चुपचाप से जो छुपे एजेंडाज हैं उनको फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। अभी आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर में हम लोग क्या करा रहे हैं, डीलिमिटेशन करा रहे हैं। जम्मू एंड कश्मीर में जो पाक, ये आपको पता होगा, शायद नहीं पता है तो मैं बता दूँ, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर का जो क्षेत्र है पीओके, उसको हमने चार सीटें जम्मू एंड कश्मीर असेंबली में ऑलरेडी दे रखी हैं। यानी कि वो चार सीटें क्या रहेंगी, खाली रहेंगी, कोई बैठेगा नहीं उसमें। और पीओके के बहुत सारे रेसिडेंट्स अब भारत से, भारत सरकार से मदद मांग रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं वो पाकिस्तान की मिलिट्री रह रही है और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस रह रहे हैं, जैसे कि लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद। तो वहाँ पे लोगों को घर से बेदखल कर रहे हैं, यानी कि एक तरीके से डेमोग्राफी को चेंज करने की बात की जा रही है। और अभी आपको पता है कि महबूबा मुफ्ती ने वहाँ पे क्या कहा, जम्मू एंड कश्मीर में ये कहा है कि जो कश्मीर के वोटर्स हैं उनकी संख्या 25 लाख के ऊपर हो गई है, है ना। मतलब पहले 60 लाख थी, अब 25 लाख जोड़ दो उसमें तो 85 लाख हो गई है। जबकि जब एनालिसिस प्रीलिमिनरी किया है, जो डिलिमिटेशन एक्सरसाइज होने के बाद, उसमें पाया गया है कि सिर्फ और सिर्फ 73 टू 75 लाख लोग ही हैं, यानी कि सिर्फ 10 लाख लोगों का इजाफा हुआ है। अब देखो 15 लाख एक्स्ट्रा जो वो बोल रहे हैं उसके बेसिस पे पूरा का पूरा चुनाव जीता या हराया जा सकता है किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को। तो क्या इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, क्या पाकिस्तान के रेसिडेंट्स को कश्मीर में सेटल कराया जा रहा है after article 370 abrogation? That is not sure, but it is speculation कि हाँ पीओके के एलओसी बॉर्डर लाइन पे ऐसा हो रहा है, राइट। सो इंडिया का जो डिसीजन था, it has downgraded diplomatic ties. इससे रिलेटेड जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन है 47, वो इंपॉर्टेंट है, जो 21 अप्रैल 1948 को लिया गया। उसमें तीन स्टेप प्रोसेस दिए गए। तीन स्टेप प्रोसेस में पहला स्टेप तो यही था कि आप किसी भी तरह से मिलिट्री एंगेजमेंट नहीं करेंगे, आप शांति बना के रखेंगे। दूसरा, पाकिस्तान ये इंश्योर करेगा कि किसी भी तरह का टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन इस बाउंड्री के माध्यम से इंडिया में एंटर ना करे। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है प्लेबिसाइट। प्लेबिसाइट बोले तो रेफरेंडम, रेफरेंडम बोले तो जनता से डायरेक्टली पूछो, थम्स अप यानी येस और नो के माध्यम से जनता से पूछो क्या वो भारत का पार्ट रहना चाहते हैं या वो पाकिस्तान का पार्ट रहना चाहते हैं। तो जब इस तरह की चीज़ें कराते हैं तो हम इसको कहते हैं रेफरेंडम। देखो इंडिया में रेफरेंडम का कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस नहीं है, इंडिया में इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहती है कि लेजिस्लेचर जो है वो डिसाइड करेगा कि कोई भी एरिया उसके अंडर आएगा कि नहीं आएगा। पर जम्मू एंड कश्मीर में जो लेजिस्लेचर है वो बनेगा कब? जब वो स्टेट की तरह रिकग्नाइज होगा या उसका अपना लेजिस्लेटिव असेंबली होगा। और ये लेजिस्लेटिव असेंबली अगर सिर्फ कश्मीर और लद्दाख के लोगों को मिला के होगा तो नेशनल सेंटिमेंट कैसे रिप्रेजेंट होगा? और दूसरी चीज़ आपको ये भी पता होगी कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो किसी भी फॉरेन टेरिटरी को अपने टेरिटरी के अंदर इंक्लूड कर सकती है बिना कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के अगेंस्ट चली जाती है, बिकॉज इंडिया का एक ही कहना है, जब सेकेंड क्लॉज फुलफिल नहीं हो रहा है, when there is a continuous infiltration of terrorist from that particular area into our mainland, why do you expect us to conduct a referendum और कंडक्ट अ प्लेबिसाइट, और that too that too for a piece of land which was already given to us under instrument of accession signed by the king of Jammu and Kashmir.
Raja Hari Singh. So that is all related to these topics. So I hope आपको इसमें कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। इसमें आपको basically United Nation Security Council के बारे में पढ़ना है और इनके रेजोल्यूशंस के बारे में पढ़ना है। मैं एक बुरी बात बोलूँ जो अच्छी नहीं लगेगी आप सबको, स्पून फीडिंग का आदत मत डालो। तुम सब सिविल सर्वेंट्स की, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, वरना किसी ना किसी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की तैयारी कर ही रहे हो। इससे आपको आइडिया लगता है newspaper analysis से कि क्या-क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए, किन चीज़ों को हमें डिटेल में पढ़ना चाहिए। लेकिन डिटेल में पढ़ने का मतलब ये थोड़ी है कि आप एक्सपेक्ट करो कि आपको डिटेल में हम ही प्रोवाइड कर दें on a daily basis newspaper में, ये देखो बेटा ये इन्फॉर्मेशन है, ये चीज़ें पढ़ो। आप अपने इंक्विजिशन को बढ़ाइए, अपने सोचने समझने विचारने की क्षमता को बढ़ाइए, टॉपिक्स को देखिए और उनको गूगल करिए, अलग-अलग सोर्सेज से पढ़िए और नोट्स कंपाइल कर लीजिए। इससे होगा क्या, इससे आप बहुत ज़्यादा एरिया कवर करोगे बिना अपना इंपॉर्टेंट कीमती समय बर्बाद किए। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको हो सकता है हेल्प करें पूरे newspaper analysis को। और अभी हम आपके सामने शेयर करते हैं आज का पेपर। अब आज का पेपर जो है ये संडे का दिल्ली एडिशन है। इसमें बेसिकली जो लास्ट में टॉपिक्स हमें पढ़ने थे वो हम आपको बता देते हैं। आ, जैसे कि देखो ये एक, एक, आ, डोलो की जो कंपनी थी माइक्रो लैब्स, उसके ऊपर इनकम टैक्स की नज़र आ चुकी है। मॉडल निकाहनामा जो है it's a work in progress. SpiceJet के पायलट का डीजीसीए ने छः महीने के लिए लाइसेंस कैंसिल कर दिया है और जम्मू एंड कश्मीर के रेसिडेंट सिर्फ वोटर्स की तरह एनरोल हो सकते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशंस मैंने कवर नहीं की हैं। तेरह सोमालिया के होटल सीज में मारे गए हॉस्टल हॉस्टेजेस हैं इनके पास। रशिया ने बारह जगहों पे साउथ यूक्रेन में अटैक किया है। यूनाइटेड नेशंस ने डिसाइड किया है कि वो तालिबान पे जो ट्रैवल बैन है उनको हटाएगा कि लगाएगा, अभी इसकी मीटिंग होने वाली है। ठीक है, under 2011 United Nations Security Council resolution 135 Taliban officials are subject to sanctions that include asset freezes and travel bans. Russian crops and fertilizers must reach the world markets. This is what Antonio Guterres has stated, and it is stated that we need to allow, uh, you know, avoid the food crisis that may hit the world in 2023. So for that, again, these all informations I have avoided. Corbevax booster should be a vaccine of choice. You can read it, but I would say just try to read what is Corbevax, how it is different from other vaccines. Extreme waves of COVID nineteen may have faster than expected growth rates. That's good thing. That's a good thing, right? But, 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 but again, you see that this is just a speculative article, nothing factual out of it. Improving rice yield with an additional gene. Now, this is something that is very interesting, that is the Green Revolution has brought a marked improvement of the yield of agriculture crops such as rice and wheat. Now, it was based on the newly developed high-yielding crop varieties, H Y V seeds. So there is a new kind of H Y V seeds that is there. So you can try to understand. Now, this is important. What is India's policy on the Rohingya? Can refugees who feel threatened in their home nation be deported? What are the government's obligations? This will help you in ascertainment of India's refugee policy. You definitely should try to read about it. How will FIFA decisions, uh, affect Indian football?
Uh, double-edged sword on Chinese rule, uh, rulers, and uh, this is basically the other news headings are not so important. So only very major news that we can cover is what is India's policy on the Rohingyas. Now if you notice India's policy on the Rohingyas, you will find recently बड़ा conflict हुआ हरदीप सिंह पुरी और अमित शाह के बीच में। हरदीप सिंह पुरी ने बोला कि इनको जो रोहिंग्यन मुस्लिम्स हैं इनको हम फ्लैट्स दिलवा रहे हैं प्रधानमंत्री आवास आवास योजना के अंदर, और और बेसिकली अमित शाह ने बोला कि नहीं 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 नहीं, बाहरी हैं, बाहरियों को जब तक अधिकार हम डिसाइड नहीं करते उनको किसी भी तरह का रहने का जगह नहीं मिलेगा। पर इंटरेस्टिंगली इंडिया किसी भी इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन रेफ्यूजी का पार्ट है ही नहीं, यानी कि इंडिया ने इंटरनेशनल लॉ ही नहीं साइन किया है जहाँ पे ये बोलें कि हम रेफ्यूजी को रखेंगे, उनको प्रोटेक्ट करेंगे और उनको डिपोर्ट नहीं करेंगे। पर फिर भी India as a matter of convention, as a matter of help, as a matter of generosity, as a matter of संस्कार अपने जो हैं वो अलाउ करता रहा है समय समय पे। तभी तो दलाई लामा को हमने हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल असाइलम दे रखा है, जो कि वहाँ से भागे हुए हैं, तिब्बत से भागे, भूटान से भागे हुए हैं। तो ये चीज़ें समझने वाली हैं कि इंडिया का जो पॉलिसी है क्या रोहिंग्या के लिए अलग है या किसी और पर्टिकुलर सेक्ट के लिए अलग है या एक जेनरिक पॉलिसी है इंडिया की। ये सारी चीज़ों को आप आज के न्यूज़पेपर में कवर कर सकते हो। सो आई होप आपका आज बहुत शॉर्ट संडे का पेपर है, बहुत ज़्यादा मेजर खबरें नहीं थी, पॉलिटिकल न्यूज़ थोड़ी सी ज़्यादा समझ में आती है, तो हमने इसमें जो मेजर स्टैटिक और UPSC के सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो आपके सामने रखने की कोशिश की है। तो आप इसमें से एक बार रिकैप मार लो। Food standards and safety authority of India FSSAI का health star rating regulation, Sri Lanka और युआंग वन फाइव का इशू और इंडिया Sri Lanka के बीच में स्टैंडिंग इशूज जो हमने पीपीटी में अंदर लिखे हुए हैं। इंडिया और Sri Lanka का Katchatheevu Island और मैरीटाइम सिक्योरिटी का, मैरीटाइम बाउंड्री का एग्रीमेंट 1974 का और बाकी स्टैंडिंग इश्यूज जो हैं, और हिमाचल प्रदेश की वो रिपोर्ट, इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, ये मेंस में आप इसका एक आंसर रखिएगा। अगर आप चाहें तो आप अपने prepp IAS की वेबसाइट पे आप मेल कर सकते हैं अपने आंसर को रिव्यू कराने के लिए। Ukraine war जो है उसने इंक्रीज़ कर दिया है रशियन वेपन्स, इसमें कार्ड्स और एस फोर हंड्रेड के बारे में आप पढ़ सकते हो। और Pakistan चाहता है परमानेंट पीस, इसमें United Nation Security Council resolution और प्लेबिसाइट के ऊपर आप चीज़ें पढ़ सकते हो। सो आई होप आपको आज का जो newspaper analysis है वो अच्छा लगा होगा। आप इस क्वेश्चन ऑफ द डे का which among the following functions is not conducted by FSSAI, assigning the standard of meat products, providing licenses to food products and businesses, establishing laboratories to increase the nutrient quality of food products, and D, assisting the government in formulating food policy of India. इनमें से अपने सही आंसर को मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। This was your host and your friend Harsh Vardhan Tripathi signing off from the daily newspaper analysis. I'll see you guys in the next newspaper analysis very soon. Till then, bye bye, take care, do well.